दोस्तों, पिछले कुछ सालों से नॉनवेज का चलन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। पहले जो नॉनवेज खाते थे लोग, वो सप्ताह में एक बार खाते थे या पंद्रह दिन में एक बार खाते थे, लेकिन लगभग दस सालों से ऐसा देखा गया है कि जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो बहुत ज़्यादा नॉनवेज खाने लगे हैं, सप्ताह में तीन बार, चार बार, और कुछ लोग तो डेली ही नॉनवेज का सेवन करते हैं, मांस का सेवन करते हैं। अगर आप नॉनवेज का बार बार सेवन करते हैं तो उसके कुछ फायदे हैं, लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा है। आपको प्रोटीन तो बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है, लेकिन आपका पेट खराब हो जाता है। और अगर आप नॉनवेज रेगुलर खाते रहते हैं तो धीरे धीरे आपका पेट खराब होने लगता है, आपको अपच होने लगती है, गैस की समस्या होने लगती है, म्यूकस की समस्या मतलब आंवों की समस्या होने लगती है, फैटी लीवर की समस्या होने लगती है, और साथ ही साथ जो मानसिक स्थिति है वो भी आपकी थोड़ी एग्रेसिव हो जाती है, क्योंकि गैस ज़्यादा बनेगी, acidity ज़्यादा बनेगी तो स्ट्रेस भी बढ़ता है, हमारा तनाव भी बढ़ता है। तो मोस्टली अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो थोड़ा कम खाएं अगर ये समस्या हो रही है, लेकिन साथ में आप एक ऐसी Homeopathic Medicine का उपयोग करें जो इसी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है। आज हम Homeopathic Medicine Allium Sativum के बारे में आपको जानकारी देंगे। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो इस दवा का उपयोग करने से नॉनवेज के जो बैड इफेक्ट हैं, खासकर आपके पेट में जो बैड इफेक्ट्स होते हैं और आपके शरीर में जो बैड इफेक्ट्स होते हैं वो नहीं होंगे, लेकिन कम खाएं और तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो चलिए आज हम जानेंगे कि अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आपको एलियम सटाइवा कितना फ़ायदा कर सकती है और आपकी कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स को ये सॉल्व कर सकती है और कैसे आप इसे यूज़ करें। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। मेरा ईमेल आईडी Kirti Vikram Singh Parihar at the rate Gmail dot com है, वहाँ पर जाके आप मेल कर सकते हैं। कोई भी समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी जानकारी लेनी हो तो आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं और आज की मेडिसिन एलियम सटाइवा। जब आप विलियम बोरिक मटेरिया मेडिका में पढ़ते हैं कि according to doctor Tessle ये दवा एक ऐसे ग्रुप से बिलोंग करती है जो कि नॉन वेजिटेरियन पेशेंट्स के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन हैं, जैसे कि ब्रायोनिया, जैसे कि नक्स वोमिका, जैसे कि इग्निशिया, लाइकोपोडियम और कोलोसिंथ। इस ग्रुप में Allium Sativum भी है और ये दवा नॉन वेजिटेरियन पेशेंट्स के लिए बहुत ही इफेक्टिव medicine है और ख़ासकर जो व्यक्ति नॉनवेज ज़्यादा खाते हैं, मीट ईटर बहुत ज़्यादा हैं और उसके कारण उनकी पेट की समस्या होती है और कोई और समस्या होती है, तो उसके लिए Allium Sativum बहुत ही इफेक्टिव medicine है। तो ये दवा मोस्टली हमारे पेट में असर करती है और हमारे म्यूकस मेम्ब्रेन में, पेट में जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वहाँ पर असर करती है और जो एक्सेसिव म्यूकस है उसे ये कम करती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा आंव की समस्या होती है तो एलियम सटाइवा बहुत ही इफेक्टिव medicine है, लेकिन ये पैरास्टेटिक मूवमेंट को भी इंक्रीज करती है, जिसके कारण अगर आपको कब्जियत की प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है तो वो ठीक होगी और साथ ही साथ अगर आपको पेट दर्द की समस्या है तो वो भी ठीक होगा। ये गैस्ट्रिक फ्लोरा को इम्प्रूव करती है और जिसके कारण डाइजेशन इम्प्रूव होता है और साथ ही साथ ये बहुत ही इफेक्टिव वैसोडायलेटर है। जब इसका उपयोग करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर डाउन होता है। हाई ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट्स के लिए बहुत ही इफेक्टिव medicine है। ये cholesterol को पचाने में मदद करती है और अगर मोस्टली नॉन वेजिटेरियन जो खाते हैं ज़्यादातर उसमें cholesterol होता है और साथ में प्रोटीन होता है, तो ये cholesterol और साथ ही साथ प्रोटीन को बहुत जल्दी पचाने में मदद करती है। अगर आपको हाई cholesterol की प्रॉब्लम है तो Allium Sativum बहुत ही इफेक्टिव medicine है। आपका डाइजेशन इम्प्रूव होगा, cholesterol डाइजेस्ट अच्छे से होगा, मेटाबोलाइज अच्छे से होगा। इसीलिए हम ज़्यादातर जब नॉन वेजिटेरियन खाना बनाते हुए देखते हैं तो ज़्यादातर उसमें लहसुन और प्याज का उपयोग होता है और लहसुन ही Allium Sativum है और लहसुन से जो है वो प्रोटीन जल्दी पचता है और cholesterol भी जल्दी मेटाबोलाइज होता है। और साथ ही साथ ये दवा आपके लीवर के लिए बहुत ही इफेक्टिव medicine है। अगर आप नॉन वेज खाते हैं तो आपको लीवर आपका ज़्यादा मजबूत होना चाहिए, लेकिन नॉनवेज खाने से लीवर ज़्यादा वर्क करता है, जिसके कारण फैटी लीवर की समस्या ज़्यादा होती है। ये फैटी लीवर को भी कम करती है और लीवर के फंक्शन को भी इम्प्रूव करती है। तो दोस्तों, ये आपके पेट के लिए बहुत ही इफेक्टिव medicine है, लेकिन इसके अलावा ये सर्दी में भी इफेक्टिव दवा है। अगर आपको बार-बार सर्दी होती है, बहुत ज़्यादा म्यूकस आता है, बहुत ज़्यादा कफ आता है, तो ये दवा बहुत ही इफेक्टिव है। तो दोस्तों, समरी में ये है कि ये दवा उन लोगों को ज़रूर लेना चाहिए जो रेगुलर नॉनवेज खाते हैं। इसे लेने से प्रोटीन जल्दी पचता है और साथ ही साथ आपका cholesterol भी नहीं बढ़ता।
आपका कॉन्स्टिपेशन भी ठीक रहता है, acidity और गैस की भी समस्या कम होती है और म्यूकस कम बनता है और पैरास्टेटिक मूवमेंट इम्प्रूव होता है। ये दवा आप ज़रूर लें। एलियम सटाइवा आप मदर टिंचर में यूज़ करें, लगभग आधे कप पानी में, और गुनगुना पानी होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। उसमें लगभग 10 बूंद डालें और उसे पी लीजिए एक बार सुबह, एक बार रात में खाने खाने के लगभग 15 से 20 मिनट बाद। इसका उपयोग लगातार करने से आपका डाइजेशन इम्प्रूव होगा, थोड़ा आपका वज़न भी घटेगा, आपका प्रोटीन मेटाबॉलिज्म इम्प्रूव होगा, आपका फैट मेटाबॉलिज्म इम्प्रूव होगा और साथ ही साथ आपका कोलेस्ट्रॉल भी घटेगा। लेकिन मैं आप सभी से ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आप बहुत ज़्यादा नॉन वेजिटेरियन खाना खाते हैं तो उसे कम करें। हमारा इंडिया वैसे भी बहुत गर्मी वाली जगह है और यहाँ अगर आप नॉनवेज ज़्यादा खाएंगे तो आपका पेट कभी ना कभी बहुत ज़्यादा ख़राब होगा और उससे आपको प्रॉब्लम्स होंगे। तो नॉनवेज कम खाएं और साथ ही साथ अगर आप नॉनवेज खा ही रहे हैं और आपका कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा हुआ है और बहुत ज़्यादा अपच की समस्या है तो आप एलियम सटाइवा मदर टिंचर का उपयोग ज़रूर करें। पानी ज़्यादा पिएं तो आपकी प्रॉब्लम बहुत जल्दी ठीक होगी। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल मिलेगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.